दोस्तों, Cetirizine और Levocetirizine में अंतर क्या है? बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है और दवाई भी बहुत कॉमन है, हर व्यक्ति यूज़ करता है, हर व्यक्ति भी यूज़ करता है और डॉक्टर्स भी यूज़ करते हैं, ओटीसी की तरह मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है, लेकिन समझ में नहीं आता इनमें फ़र्क क्या है। ठीक है, तो इसी फ़र्क को जानेंगे क्योंकि बहुत से लोग इसको नहीं जानते, लेकिन उनकी प्रैक्टिस के हिसाब से वो उसको चलाते रहते हैं। तो उससे पहले रिक्वेस्ट है, Gyanear the medical channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, इससे आपको और वीडियोस मिलेंगे। ठीक है, तो शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं दोस्तों Cetirizine और Levocetirizine। तो सीधी सी बात है, पहले Cetirizine आया, उसके बाद Levocetirizine आया। अब जाहिर सी बात है, हर कोई जानता है ये दोनों के दोनों एंटी एलर्जिक ड्रग होती हैं, हिस्टामाइन ब्लॉकर हैं एक प्रकार के, दोनों के दोनों शरीर में एलर्जी को ख़त्म करने के लिए दिए जाते हैं। ये तो सिमिलरिटीज़ हैं कि भाई दोनों के दोनों टैबलेट और सिरप फॉर्म में मिल जाते हैं। तो अंतर क्या है? देखो, अंतर ये है, जब कोई भी मॉलिक्यूल जब बनता है, उस पर रिसर्च की जाती है, तो क्या होता है कि उसमें कुछ कमियां होती हैं, उसको कमी को पूरा करने के बाद जो नया मॉलिक्यूल निकल के आता है फिर उसको भी चलाया जाता है। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस बन जाती हैं जहाँ पे हमको पुराना मॉलिक्यूल भी चाहिए होता है, तो इसलिए आज भी मार्केट में दोनों चल रहे हैं, Cetirizine भी चल रहा है और Levocetirizine भी। अब जाहिर सी बात है, Cetirizine के कुछ साइड इफेक्ट्स ज़्यादा थे, इसलिए Levocetirizine को लाया गया था, लेकिन Cetirizine की भी ज़रूरत पड़ती है। तो अंतर सिर्फ इतना है कि ये उसका लीवो फॉर्म है, उसका जो स्ट्रक्चर होता है Cetirizine का, उसमें थोड़े से चेंजेस हैं, फिर वो लीवो फॉर्म बन जाता है। अब सिर्फ इतना सा अंतर है, बस अंतर ये हो सकता है कि उसका यूज़ करने के तरीके, वो बहुत सारी चीज़ें जो मैं आपको आगे डिस्कस करूंगा। तो सिर्फ और सिर्फ लीवो का अंतर है, इसका लीवो फॉर्म है, वो लीवो फॉर्म नहीं है। पहला अंतर है कि भाई जो Levocetirizine है वो कम सेडेटिव होता है Cetirizine से। अगर आप किसी व्यक्ति को Cetirizine देंगे तो उसको थोड़ा सा सैडनेस ज़्यादा आएगी, डिजीनेस ज़्यादा आएगी, नींद से आने लगेगी। लेकिन Levocetirizine देते हैं तो उससे आती तो उसमें भी लेकिन कम आती है। तो पहला फ़र्क तो यही हो गया। सो ये है, इसलिए कोई भी डॉक्टर Cetirizine यूज़ नहीं करता प्रेगनेंसी के टाइम पे, क्योंकि उनको पता है कि Levocetirizine दिया जा सकता है, वो भी सावधानी पूर्वक। ऐसा नहीं कि Cetirizine पकड़ा दो, महिला को भगा दो, वो चक्कर आया, वो गिर गई, उसको नुकसान हो गया। तो इसलिए ये चीज़ ध्यान रखने वाली बात है। Levocetirizine का कम डोज भी Cetirizine के बराबर होता है, मतलब उतना ही इफेक्टिव भी होता है। Levocetirizine 2.5 मिलीग्राम इक्वल होता है Cetirizine के 5 मिलीग्राम के। ठीक है, तो ये है कि यहाँ पर दो गोली आप Levocetirizine की दोगे तो वहाँ पर Cetirizine एक काफ़ी हो जाता है, क्योंकि थोड़ा सा हैवी प्रोडक्ट है Cetirizine।
Levocetirizine और Cetirizine के अगर यूजेस की बात की जाए कि इनका यूज़ कहाँ कहाँ किया जाएगा, जाहिर सी बात है एलर्जी में दोनों काम करते हैं। किसी को ततैया ने काट लिया, खुजली हो रही, फुंसी हो रही, चकत्ता पड़ गया, आप दोनों में से कोई भी दोगे उसको रिजल्ट मिलेगा, उसका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर बात करें इनके पर्टिकुलर यूज़ की, तो Cetirizine एलर्जिक रिएक्शंस को कम करने के लिए दिया जाता है। शरीर में किसी भी तरह की कोई एलर्जी होगी तो उसको ठीक करने के लिए आप Cetirizine दे सकते हैं। अगर Levocetirizine की बात की जाए तो Levocetirizine कुछ विशेष कंडीशंस में इसके रिजल्ट अच्छे देता है, जैसे कि एलर्जिक राइनाइटिस, अर्टिकेरिया या अस्थमा, मोंटेलुकास्ट के साथ चलता है। तो ये चीज़ है। अगर दोनों के हाफ लाइफ की बात की जाए तो जो Cetirizine है उसकी हाफ लाइफ 10 घंटे होती है, Levocetirizine की हाफ लाइफ 8 घंटे होती है। और Cetirizine हाइड्रोक्लोराइड के फॉर्म में आता है और Levocetirizine डाईहाइड्रोक्लोराइड के फॉर्म में अवेलेबल होता है। तो ये चीज़ है। डोज भी बहुत थोड़ा सा डिफरेंट ही होता है कि अगर आपको डोज जानना है तो Levocetirizine जो होता है 2.5 से लेके 5 मिलीग्राम तक दे सकते हो आप एक बार में किसी व्यक्ति को। और Cetirizine ज़्यादा मात्रा में दिया जा सकता है, जैसे कि 5 से लेके 10 मिलीग्राम तक। तो ये चीज़ होती है दोस्तों, इनका अंतर सिर्फ यही है कि आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको प्रैक्टिस में किससे अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं और किससे नहीं मिल रहे। आई होप आप समझ गए होंगे। और अगर आपको अंतर पता हो तो कमेंट करें, जिससे हमारे दूसरे व्यूवर्स हैं उनको भी पता चल सके। ठीक है, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे थे Gyanear द मेडिकल चैनल, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।